Hello friends, I doctor Praveen Bhatia, senior dental surgeon, Bhatia Dentopulse, Janakpuri, New Delhi, एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने इस पर चर्चा करूंगा। पिछली वीडियो में मैंने बताया था ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से टूथ कैप हमारा बार-बार निकल जाता है और हमें बार-बार उसकी फिटिंग करानी पड़ती है। संक्षेप में मैंने बताया था over cutting of tooth, failure of cementation and undue pressure on tooth by accident. जैसे आपने कोई कैंडी च्यू करी, वो च्यूइंग सब्सटेंस से वो बाहर निकल आता है। मैंने पिछली वीडियो में इसमें विस्तार से बताया है। आज विस्तार से चर्चा ये करूंगा कि अगर कैप निकल जाए तो इसका क्या उपाय है कि इसको दोबारा दोबारा आपका कैप बाहर ना निकले। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं शुरू करूं, please subscribe my channel Bhatia Dentopulse, और वाकई अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। तो सबसे पहला प्रोसेस है crown lengthening. मींस क्राउन जो छोटा हो चुका है ओवर कटिंग की वजह से, वो बड़ा तो नहीं हो सकता है, लेकिन हमने एक मेथड चूज़ किया है crown lengthening, यानी क्राउन तो उतना ही रहेगा, हमने हल्की सी 2 या 3 मिलीमीटर गम्स की कटिंग कर ली, लिंगुअल साइड से भी और बकल साइड से भी, यानी चीक्स की साइड से भी और टंग की साइड से भी, तो दोनों में उस दांत को, उसी दांत को हमने बड़ा कर दिया। तो वो बड़ा करने से हमारा क्राउन के ऊपर, दांत के ऊपर वो क्राउन रुक जाएगा, रिटेंशन बढ़ जाएगी, पकड़ बढ़ जाएगी। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे एक प्लांट है, प्लांट को हम बड़ा नहीं कर सकते, लेकिन चूंकि उसकी रूट्स बहुत लंबी होती हैं तो हम उसकी सॉइल या कहें मिट्टी को हटा लें तो वही प्लांट आपको बड़ा दिखाई देने लगेगा। यानी एक मेथड और है, जैसे हम एग्जाम्पल आता है नेल है और फ्लैश है। अगर हम उस नेल को तो बड़ा नहीं कर सकते, अगर हम फ्लैश को काट दें तो वही नेल हमें बड़ा लगने लगेगा। उसी तरह हमारा क्राउन भी बड़ा हो जाता है, 2 से 3 मिलीमीटर्स हम उसकी लेंथ को बढ़ा सकते हैं। मैंने एक चित्र में ये दिखाया है कि कैसे उसको बड़ा किया जा सकता है। इसके सामान्यतः दो मेथड होते हैं, एक dental laser से और दूसरा गम लेंसेट से। dental laser से हम 2-3 मिलीमीटर्स की गम्स को काट देते हैं, गम कंटूरिंग कर देते हैं। जिनके पास ये सुविधा है, ये पेनलेस होता है, ब्लड रहित होता है। हमारे सेंटर पर ये सुविधा उपलब्ध है dental laser की। दूसरा सिंपल मेथड जो पहले से चला आया है वो है गम लेंसेट से गम की कटिंग कर देना। उसमें थोड़ा ब्लीडिंग होगा बट सामान्यतः वो 1-2 दिन में ठीक हो जाता है। दूसरा आता है failure of cementation.
अगर इससे, इसकी वजह से कैप बार-बार निकल रहा है तो इसमें फिक्सिंग सीमेंट ठीक से नहीं बनाया गया, तो नेक्स्ट टाइम जब कैप उतरता है आपकी क्राउन कटिंग ठीक है, आपका कैप भी ठीक बना हुआ है, तो लूज कंसिस्टेंसी की वजह से, यानी आपने पाउडर और जो लिक्विड मिक्स किया है वो उसका रेशो ठीक नहीं है, तो आपका कैप वो निकल सकता है। और फिटिंग करते समय मान लीजिए सलाइवा कंटेमिनेट कर गया, उसके अंदर ठीक से आपने आइसोलेट नहीं किया दांत को, तो भी कैप निकल जाता है, तो उसको आराम से फिक्स दोबारा किया जा सकता है। तो इसके अंदर एयर बबल्स अगर आ जाते हैं तो भी कैप निकलता है। तो अगली बार ये ध्यान रखें कि सलाइवा कंटेमिनेशन ना हो और ठीक से कैप फिट हो जाए। और नेक्स्ट आता है अनड्यू प्रेशर ऑन भी बन जाता है, जैसे कभी कैंडी खाई या कोई ऐसा प्रेशर आया जिसकी वजह से वो दांत बाहर निकल गया है, तो घबराएं नहीं, वो दोबारा कैप फिर रिफिक्स हो जाता है। कई बार क्या होता है, जब छोटा हो जाता है, बहुत बार बार निकल रहा है, और उसके बाद एक मेथड आता है सपोर्टिंग टूथ की स्ट्रक्चर को हम उसको एक सपोर्ट ले लेते हैं एडजॉइनिंग टूथ की, तो एक ट्विन कैप बना देते हैं, डबल कैप बना देते हैं, तो वो पुराना कैप जो निकल रहा है बार बार उस वो नए दांत पे कटिंग करने से ध्यान रहे कि उसकी एक्सेस कटिंग ना हो, तो हम उसको दोबारा रिफिक्स कर सकते हैं। तो ऐसे मेथड्स में ये तीन चार जो मैंने आपको तरीके बताए उससे दोबारा फिटिंग हो जाती है कैप्स की। फ्रेंड्स, एक मेथड और आता है फ्रंट के टीथ पर जब ओवर कटिंग हो गई या कैप बार बार निकल रहा है, मेरी एक सेपरेट वीडियो में पोस्ट एंड कोर पे मैंने ये दिखाया है। पोस्ट, एक फाइबर पोस्ट डाल दी जाती है रूट कैनाल करने के बाद और उसकी लेंथ को थोड़ा सा बढ़ा लिया जाता है, एक्सटेंशन हो जाएगी, उसके ऊपर कैप रिफिक्स करेंगे तो दोबारा कैप की भी लाइफ बढ़ जाती है, दांत की भी लाइफ बढ़ जाती है और दांत निकालना भी नहीं पड़ता है। परंतु इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए हम साथ वाले दांत का एक सपोर्ट लेके उसको हम दोबारा से एक डबल कैप बना देते हैं। कई बार क्या रहता है कि जो जिस टूथ के ऊपर कैप लगाया गया है वो दांत ही टूट गया है, तो फ्रेंड्स उसमें तो कोई और तरीका नहीं है। अगर वो टूटा हुआ दांत रूट कैनाल ट्रीटेड है तो हम थोड़ा सा crown lengthening करके एक एडजॉइनिंग टूथ की सपोर्ट लेके हम उसको डबल कैप बना देते हैं, तो वो भी उसकी लाइफ भी बहुत अच्छी चल जाती है। एक गम रिसेशन की वजह से micro seepage आ जाती है या आ, कहीं पानी जा रहा है, सलाइवा कंटेमिनेशन हो रहा है, गम रिसेशन को हम स्केलिंग के माध्यम से ठीक कर सकते हैं और दोबारा दोबारा कैप नहीं निकलती। फ्रेंड्स, आशा है आपको आज का टॉपिक पसंद आया होगा और अगर वाकई अच्छा लगे और मन में कोई शंका हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स लिखें और मेरे नीचे व्हाट्सएप के नंबर दिए गए हैं, आप उसको अपनी मैसेज कर सकते हैं अपनी क्वेरी को, और I try to reply as soon as possible. Please take care of your teeth, teeth will definitely take care of you. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel Bhatia Dentopulse.